हेलो एवरीवन, मेरा नाम है रुद्र प्रताप सिंह और आज के इस मैथमेटिकल सेशन में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। हम पढ़ रहे थे Class 9 का सेकंड चैप्टर यानी कि बहुपद, और उसके लेक्चर नंबर 5 को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम जानेंगे कि आज हम क्या पढ़ने वाले हैं। तो हम जो है आज बहुपदों को भाग करने की विधि को सीखेंगे और उसके साथ में प्रश्नावली 2.3 के उदाहरण 6 से लेकर उदाहरण 9 तक को सॉल्व करना भी सीख जाएंगे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। हमारा जो सबसे पहला आज का टॉपिक होने वाला है ये कि आखिर हम बहुपदों को आपस में किस तरह से भाग करने वाले हैं, तो उसको चलिए सीखते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे देखें तो एक उदाहरण दिया हुआ है, क्या दिए हुए को हल करें। ठीक है भाई, करते हैं मैथमेटिक्स में, और करना क्या होता है, हमें हल ही तो करना होता है। सबसे पहला वाला जो है हमारे पास में वो क्या है कि भाई तीन एक्स की घात दो, उसमें हमें किसका भाग कर लेना है, एक्स का भाग हमें करना रहेगा। अब इसको कैसे करेंगे जरा यहाँ देखिए। आप यहाँ पे एक चीज देखिए कि भाई एक्स स्क्वायर का मतलब क्या हो जाता है कि मैंने जो है एक्स को दो बार लिखा है ऐसे ही, और नीचे हमारे पास में एक्स होता ही है, एक्स से एक्स जो है हमारे पास में कैंसिल हो जाएगा और फाइनल आंसर जो है वो क्या आ जाएगा, थ्री एक्स। यानी कि जब मैंने ये वाला बहुपद तीन एक्स की घात दो को दूसरे बहुपद से भाग दिया एक्स से, तो ऐसे में जो मेरे पास में फाइनल आंसर आया वो कितना आया, तीन एक्स आया, इस तरह से। तो यही तो हो रहा है, हमने क्या बोला कि बहुपदों को भाग कैसे करेंगे आपस में, ये सीखना है, उनका डिवीजन सीखना है। तो बड़ा ही सिंपल है, देखो मैंने आपके सामने करके दिखाया, इसी तरह से इनका डिवीजन रहता है। चलिए अब हम आते हैं सेकंड पार्ट पे। वो क्या है हमारे पास में कि ये जो बहुपद है माइनस चार वाई की घात चार, इसको हमें डिवाइड करना है किससे, दो वाई की घात दो से। तो चलो करते हैं। हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखूंगा माइनस चार वाई की घात चार और नीचे आ जाएगा मेरे पास में क्या, दो वाई की घात दो। ठीक है, अब आप यहाँ पे देखिए हमें क्या करना रहेगा, सिंपल हम अचर को अचर से डिवाइड कर लेंगे और चर को चर से कर लेंगे। तो चलो करते हैं। तो यहाँ पे माइनस चार है और यहाँ पे दो है, तो दो दूनी हमारे पास में चार होता है, तो माइनस को माइनस रहने दो और ये आ जाएगा दो। यहाँ पर देखिए y की घात चार और नीचे है y की घात दो, तो y की घात चार और उसमें हो जाएगा माइनस दो। हमने एक नियम पढ़ा था वो कुछ इस तरह से कि भाई a की घात m और बटे में हो a की घात n। ठीक है, तो आधार हमारे पास में सेम है, लेकिन जो पावर है यानी कि जो एक्सपोनेंट है यानी कि यहाँ पर जो घात है वो अलग अलग है, तो उनको हम क्या करते हैं, घटा देते हैं। तो ऐसे करते हैं a की घात m उसमें से n चला गया। तो यहाँ पे भी तो यही कर रहा हूँ, y की घात चार और y की घात दो, दोनों में है आधार y और यहाँ पे घात है चार और यहाँ पे है दो और दोनों है डिवीजन में। ठीक है, तो उनकी घात माइनस हो जाएगी। तो फाइनल आंसर जो है मेरे पास में वो क्या आ जाएगा, यहाँ पे माइनस दो वाई की घात चार में से दो गए तो दो बचेगा, ये इसका फाइनल आंसर आ जाता है। ठीक है, तो इसी तरह से हमें क्या करना होता है, सिंपल सिंपल डिवीजन करना रहता है। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं।
आगे हमारे पास में दिए हुए को हल करें, एक और उदाहरण है, तो चलिए करके देखते हैं। क्या लिखा है हमारे पास में कि भाई चार वाई की घात दो प्लस दो वाई, इस पूरे बहुपद में किससे डिवाइड करना है, किससे भाग देना है, y से भाग देना है, ठीक है। इस पूरे में, तो इस पूरे के नीचे मैं क्या करूंगा, y लगा दूंगा, ये चीज हो जाती है। अब आप यहाँ पे देखो, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ क्या, ये जो y मैंने डिवीजन में लिखा है नीचे, ये इस पूरे के नीचे y लिखा है। तो देखो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्या, चार y की घात दो और इसके नीचे लिख लिया y, प्लस की जगह प्लस दो y और नीचे भी मैंने क्या लिख लिया y। किया क्या यहाँ पे, अगर मैं यहाँ से इसको वहां ले जाऊंगा तो क्या करूंगा भाई, एलसीएम लूंगा तो y आएगा, तो वही तो लिख रहा हूँ, बस मैंने क्या करा इनको अलग अलग टुकड़े करके लिख लिया और कुछ खास नहीं किया। अब आप यहाँ पे देखिए y से y जो है ये कैंसिल हो जाएगा और घात कितनी हो जाएगी, एक बच जाएगी, तो मैं लिखूंगा चार y की घात एक प्लस यहाँ पे भी y से y जो है कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचेगा, प्लस का दो। यानी कि मैं यहाँ पे ऑब्जर्व कर रहा हूँ कि जब मैंने इस वाले बहुपद को इससे डिवाइड किया, ये भी एक बहुपद है, तो ऐसे में मेरे पास जो फाइनल आंसर आया फोर वाई प्लस दो आया। ये चीज़ अपने पास में रहती है। आई होप आपको यहाँ तक की बात समझ में आई होगी। तो ये सिंपल सिंपल एग्जाम्पल मैंने आपके सामने लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, अपना लेवल जो है बढ़ाने वाले हैं। अब अपना लेवल बढ़ाएं उससे पहले मैं आपके सामने कोई छोटी मोटी ऑब्जर्वेशंस हैं वो रखना चाहता हूं ताकि अपन आगे कर सकें, ठीक है। जैसे मैं आपके सामने एक बहुत ही सिंपल सा उदाहरण लेता हूं। अगर मैं आपको कहूं कि भाई पंद्रह में तीन का भाग देना है तो बहुत ही आसान होता है। आप कैसे करोगे, आप यहाँ पे बोलोगे सर कि हम इसको लिखेंगे पंद्रह और इसमें तीन का भाग लगाएंगे। वैसे तो इसका आंसर पाँच होता है, लेकिन मैं जो यह चाह रहा हूँ आपको कि वो मेथड सिखाना कि हम क्या करने वाले हैं, सिंपल से सीखेंगे और टफ में अप्लाई करेंगे, तो वहां के लिए ये हम करके देख रहे हैं। पंद्रह में मैं तीन का भाग दूंगा तो देखो क्या आ जाएगा, यहाँ पे पंद्रह आ जाएगा, यहाँ पे कितनी बार आएगा, पांच बारी पे, पांच या पंद्रह, पंद्रह में से पंद्रह गए तो मेरे पास में कितना बचेगा, जीरो बचेगा। ये चीज होती है, ठीक है दोस्तों। आप यहाँ देखिए हमारे पास में ये जो पांच है ये क्या है, ये यहाँ पे क्या कहलाएगा, भागफल कहलाएगा। वहीं ये जो जीरो होता है हमारे पास में, ये क्या कहलाएगा, शेषफल कहलाएगा। आपको ध्यान ही होगा ये चीज, ठीक है। अब यहाँ पर जो डिवाइड करने वाला है, जो भाग देने वाला है, वो हमारे पास में क्या कहलाता है, वो कहलाता है भाजक। लेकिन जो डिवाइड होने वाला होता है, यानी कि मैं इसकी बात कर रहा हूं, ये जो हमारे पास में पंद्रह लिखा हुआ है, जिसको कि हम डिवाइड कर रहे हैं, वो हमारे पास में क्या कहलाता है, वो हमारे पास में कहलाता है भाज्य, ठीक है। ये सारी बातें मैंने आपको समझाई। हुआ क्या, जिसका डिवीजन हो रहा है, जिसको डिवाइड कर रहे हैं, जिसका भाग कर रहे हैं, वो कहलाता है भाज्य। जो भाग करने वाला होता है वो क्या कहलाता है, भाजक। और फाइनल जो हमारे पास में यहाँ नीचे बचता है वो क्या कहलाता है, शेषफल। और यहाँ पर जो है ये हमारे पास में क्या कहलाता है, भागफल। ये सारी बातें अपने पास में हो जाती है। आई होप आपको यहाँ तक की बात समझ में आई होगी। तो इस तरह से हम जो है यहाँ पे डिवीजन करके देखते हैं। अब एक और फाइनल आपको मैं करके दिखा देना चाहता हूँ और फिर अपन आगे बढ़ेंगे। जैसे मैं आपके सामने लिखता हूँ कि भाई पंद्रह को अगर मैं दो से डिवाइड करता हूँ, पंद्रह में दो का भाग देता हूँ, तो यहाँ पे मैंने लिखा पंद्रह, यहाँ पे मैं लिखूंगा दो।
तो सात दूनी हमारे पास में क्या आ जाएगा, चौदह आ जाएगा। पंद्रह में से चौदह गए तो एक बचा। अब यहाँ पे देखिए एक जो है वो क्या कहलाएगा, शेषफल। सात जो है हमारे पास में क्या कहलाएगा, भागफल। दो जो है डिवाइड करने वाला यानी कि जो भाग देने वाला होता है वो क्या कहलाता है, भाजक। और जिसका डिवीजन हो रहा है वो हमारे पास में क्या कहलाता है, भाज्य। ये बात अपने पास में रहती है। अब हमने ये सब इसलिए सीखा है क्योंकि अब हमारे पास में जो बहुपद आने वाले हैं जिनका हमें डिवीजन करना रहेगा वो थोड़े से अच्छे लेवल के आने वाले हैं। उनको कैसे करेंगे जरा यहाँ देखिए कि भाई चार वाई की घात दो प्लस दो वाई को वाई प्लस तीन से, ये दूसरा बहुपद से बहुपद है, से भाग देने पर भागफल और शेषफल हमें ज्ञात करना है। इसको कैसे करेंगे, सबसे पहले देखो यहाँ पे क्या करना रहेगा, मतलब कि हमें इसको इससे डिवाइड करना है, ये चीज है। यहाँ पे आप क्या करिए, सबसे पहले दोनों बहुपद का नामकरण करिए। हमने सीखा था, मैं सबसे पहले इस बहुपद का नामकरण जैसे मैं कर देता हूँ पी, ये बहुपद किस चर में, y में, तो मैं लिखूंगा पी वाई बराबर चार वाई की घात दो प्लस हमारे पास में आ जाएगा दो वाई, और ये वाला जो बहुपद है ये हो जाएगा हमारे पास में, इसका नाम मैं रख लेता हूँ क्यू। अब चूंकि ये भी y में है तो मैंने यहाँ पे y लिख दिया, जो कि बराबर आ जाएगा किसके, y प्लस तीन के। हमने नामकरण कर दिया। फिर आप ये चेक करिएगा कि ये जो बहुपद हम दोनों लिखे हुए हैं ये मानक रूप में है या नहीं। मानक रूप का मतलब क्या होता है कि ये स्टैंडर्ड फॉर्म में है या नहीं। अब स्टैंडर्ड फॉर्म और मानक रूप का मतलब क्या होता है ये समझिए कि हम क्या करते हैं, जो सबसे बड़े घात वाले जो पद होते हैं उनको सबसे पहले लिखते हैं और उनसे छोटे घात वाले जो पद होते हैं उनके बाद में लिखते हैं। ये चीज हमारे पास में रहती है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए y की घात दो है, यहाँ y की घात एक है, तो ऑलरेडी ये मानक रूप में है, और यहाँ पे भी y की घात एक है, यहाँ y की घात जीरो, तो ये भी हमारे पास में मानक रूप में हो जाता है। यहाँ तक की बात आपको समझ में आई होगी। ये बहुत जरूरी होता है स्टेप, ये हमने कर लिया। अब आते हैं इसको फाइनली हम डिवाइड करने के लिए, तो हम यहाँ पे लिखेंगे चार वाई की घात दो प्लस दो वाई, ये मैंने लिखा। किससे डिवाइड करना है, इससे करना है, तो ये हो जाएगा मेरे पास में क्या, y प्लस तीन। यहां तक की बात हुई। अब इसको डिवीजन कैसे करेंगे, ऑलरेडी ये आपके लिए एक नया एक नया तरह का डिवीजन होने वाला है। बिल्कुल दो बहुपदों को डिवाइड करने वाले हो यार। अभी इससे पहले जो हमने देखा था वो तो सिंपल सिंपल थे, अब हमारे पास में थोड़ा अच्छा है। इसको कैसे करेंगे आप जरा गौर से देखिए, बहुत ही आसान होने वाला है और अभी आप सीख जाएंगे। सबसे पहला स्टेप क्या करोगे, जो हमारे पास में भाज्य है उसका पहला पद लिखो यहाँ पे, ठीक है, चार वाई स्क्वायर लिखा, और जो भाजक है उसका पहला पद क्या है, वाई, वो उसके नीचे लिखो और डिवाइड करो। तो ये वाई से वाई कटेगा तो मेरे पास में क्या आ जाएगा, चार वाई। इस चार वाई को आप यहाँ पे लिख दो, ठीक है, यहां तक की बात समझ में आई। अब आप क्या करिए, इस चार वाई को इससे y प्लस तीन से गुणा करिए, तो देखो क्या आएगा, चार वाई को वाई से गुणा करा तो आ जाएगा चार वाई की घात दो। देखो वाई से वाई से गुणा करेंगे तो वाई की घात दो। फिर चार वाई को तीन से गुणा करूंगा तो मेरे पास में क्या आ जाएगा, चार तिया बारह और वाई हमारे पास में ये हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, चार वाई की घात दो प्लस बारह वाई, वो मैंने यहाँ पे लिख लिया। अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, साइन चेंज करूंगा। ये जो है प्लस के साइन का है तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, माइनस का साइन लगा दूंगा, और ये भी जो है प्लस का साइन का है तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, माइनस का लगा दूंगा और फिर इनको घटाऊंगा। चार वाई की घात दो और माइनस चार वाई की घात दो, तो दोनों आपस में क्या हो गया, कैंसिल हो जाएंगे। यहाँ पे देखो ये है प्लस का दो वाई और ये है माइनस का बारह वाई, तो ओवरऑल क्या आएगा, देखो मैं अगर आपको यहाँ पे करके दिखाऊं तो माइनस बारह वाई प्लस दो वाई, तो ऐसे देखो ना माइनस बारह में प्लस दो करोगे तो कितना आ जाएगा, माइनस का दस। तो इनको सॉल्व करने पे जो मेरे पास में फाइनल आएगा वो है माइनस का दस वाई। ये चीज अपने पास में हुई, ठीक है। यहाँ तक की स्टोरी आपको समझ में आई होगी। अब फर्दर आगे डिवाइड करते हैं। अब हमारे पास में क्या होगा, भाज्य ये हो जाएगा, इसको हमें सॉल्व करना रहेगा। कैसे करेंगे, यहाँ पे आप देखिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे जो हमारे पास में लिखा है इसका पहला पद लिखूंगा। अब ऑब्वियसली ये एक ही पद है तो पहला पद यही होगा। इसमें मैं इसके पहले पद का भाग देने वाला हूं तो वो आ जाएगा मेरे पास में क्या, वाई। वाई से वाई कैंसिल हो जाएगा तो मेरे पास में क्या बचेगा, माइनस का दस। तो मैं माइनस का दस जो है यहाँ पे लिख दूंगा, ठीक है। याद है हमने क्या करा था, जब इस तरह से डिवाइड कर लिया था तो फोर वाई आया था और फिर हमने उसको भाजक से गुणा करा था। वही काम हम यहाँ पे भी करने वाले हैं। माइनस दस आया है, इस माइनस दस को भाजक से गुणा करो तो क्या आ जाएगा, y प्लस तीन। माइनस दस को y से गुणा करोगे तो आ जाएगा क्या, माइनस का दस वाई, और माइनस के दस को प्लस के तीन से गुणा करना है तो माइनस और प्लस माइनस आ जाएगा, दस को तीन से गुणा करा तो ये तीस आ जाएगा। ये बात अपने पास में रहती है। अब आप क्या करिए, हमारे पास में जो ये आया है माइनस दस वाई माइनस तीस, ये एग्जैक्टली इसके नीचे लिख दीजिए, माइनस का दस वाई और माइनस का तीस। फिर हमने क्या करा था, ये हमने लिख लिया था, फिर हम साइन चेंज करते हैं, माइनस का जो होता है उसे प्लस का और प्लस का जो होता है उसे माइनस का। तो ये हमारे पास में माइनस का है, ये माइनस का है तो ये हो जाएगा प्लस में, और ये भी माइनस का है तो ये भी क्या हो जाएगा प्लस में। ओवरऑल देखो माइनस का दस वाई और प्लस दस वाई, ये हो गए क्या, कैंसिल, और ये हमारे पास में क्या है, बस प्लस का तीस है तो ये हमारे पास में बचेगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, आगे हमें डिवाइड करना है नहीं करना, ये कैसे चेक करेंगे। आप यहाँ पे एक गौर बा, एक बात पे गौर फरमाइए कि y प्लस तीन जो बहुपद है इसकी हमारे पास में घात कितनी है, एक, और तीस जो है इस बहुपद की घात कितनी है हमारे पास में, जीरो। तो ऐसे में इसकी जो घात है इससे छोटी आ चुकी है, तो ऐसे में हम डिवीजन जो करना है बंद कर देंगे, ठीक है। डिवाइड होगा ही नहीं आगे, ले दे के बात ये।
तो क्वेश्चन ने जो अपन से पूछा था वो ये कि भागफल और शेषफल हमें ज्ञात करना रहेगा, तो वो हमने कर लिए क्या? बिल्कुल, हमारे पास में जो 30 है वो क्या है, वो शेषफल हो जाता है। इंग्लिश में अगर हम इसको कहते हैं तो वो रिमाइंडर कहते हैं। और चार वाई माइनस दस जो है वो हमारे पास में क्या हो जाएगा, जल्दी से बोलो, वो हमारे पास में हो जाएगा भागफल। तो इस तरह से हमने दोनों यहाँ पर ज्ञात कर लिए। मुझे उम्मीद है आपको ये बात समझ में आई होगी। करना क्या रहता है, दो बहुपदों का डिवीजन है, माना कि आपके लिए नई चीज है लेकिन टाइम देंगे ना। सबसे पहले उसको लिख दीजिए बहुपद को और जिससे डिवाइड करना है वो लिख दीजिए। फिर हम क्या करते हैं, सबसे पहला वाला पद लेते हैं इसका और इसका पहला वाला पद नीचे लिख देते हैं, कैंसिल करते हैं, तो जो आता है हमारे पास में वो हम भागफल में लिख देते हैं। फिर उसको हम भाजक से गुणा करते हैं और जो आता है उसको यहाँ नीचे लिख देते हैं और साइन चेंज करके इनको ओवरऑल सॉल्व कर लेते हैं। फिर यही काम हम फिर से रिपीट करते हैं, तो यही प्रोसेस चलता रहता है। डिवीजन करना जो है हमारा फाइनली कहाँ रुक जाता है, वहां रुक जाता है जब शेषफल जो हमारे पास में यहाँ बच रहा है उसकी घात भाजक से छोटी हो जाए, तब हम डिवीजन करना बंद कर देते हैं। ये चीज अपने पास में थी। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। थोड़ी और बेटर क्लैरिटी के लिए मैंने आपके लिए और एग्जांपल्स रखे हैं, तो चलिए उनसे सीखते हैं। जैसे उदाहरण 6 है हमारे पास में प्रश्नावली 2.3 का, पी एक्स को, तो पी यानी कि एक बहुपद की बात कर रहे हैं जो कि एक्स चर में है, जी एक्स तो जी भी एक बहुपद है और एक्स चर में है, तो इनके नाम होते हैं ऐसे। पी एक्स को जी एक्स से भाग दीजिए, ठीक है, इसका मतलब क्या हो जाता है, पी एक्स ये होता है हमारे पास में और उसमें भाग देना है जी एक्स का, ये डिवाइड करना है, से भाग दीजिए, ठीक है भाई, ये सब तो ठीक है, लेकिन ये तो बताओ कि आखिर ये पी एक्स और जी एक्स है क्या। जहां पी एक्स हमारे पास में क्या लिखा हुआ है, तो चलो मैं आपके सामने लिख देता हूं। पी एक्स बराबर है हमारे पास में एक्स प्लस तीन एक्स की घात दो, आगे हमारे पास में क्या लिखा है माइनस एक, तो ये तो है पी एक्स, और जी एक्स जो है हमारे पास में वो क्या लिख रखा है, वो है हमारे पास में वन प्लस एक्स, ठीक है। ये हमने पी एक्स और जी एक्स इसलिए मैंने भी आपको यही सिखाया था, सबसे पहले नामकरण करते हैं, तो क्वेश्चन ने ऑलरेडी नामकरण करके दिया हुआ, फिर अपन को टेंशन ही नहीं लेनी। ये हो गया। दूसरा मैंने आपको बोला था कि ये चेक करिए कि बहुपद जो है दोनों ही वो मानक रूप में होने चाहिए। मानक रूप में इसका मतलब ये कि सबसे बड़े घात वाले जो चर होते हैं वो सबसे पहले लिखे होने चाहिए। आप यहाँ पे देखोगे कि तीन एक्स की घात दो सबसे बड़े चर जो है, सबसे बड़े घात वाले जो चर है वो यहाँ पर है, वो बीच में लिखा हुआ है, जबकि सबसे पहले होना चाहिए। तो चलो इसको चेंज कर देते हैं, तो ये हो जाएगा क्या, तीन एक्स की घात दो, फिर उससे छोटी घात वाला चर आएगा तो प्लस का एक्स, और फिर उससे छोटा तो माइनस एक आ जाएगा। यहां पर आप देखिए हमने सबसे पहले एक को लिख रखा है और एक्स को बाद में लिख रखा है। छोटी चर वाला पहले है और बड़ी चर वाला बाद में है, तो चलो इसको चेंज करो, तो हमने ऐसे कर दिया। तो देखो सबसे बड़ी घात वाला पहले आ गया, यहाँ पे भी सबसे बड़ी घात वाला पहले आ गया, मानक रूप में हमने लिख लिया। अब हम क्या करते हैं, इसका डिवीजन करते हैं। तो चलो यहाँ पे लिखेंगे, मैं यहाँ पे लिखूंगा इसको डिवाइड करना है तीन एक्स की घात दो प्लस एक्स माइनस एक, किससे करना है, इससे, एक्स प्लस एक से। ये बात अपने पास में है। तो चलिए डिवीजन करते हैं। मैंने आपको क्या सिखाया था, सबसे पहले हम क्या करते हैं, रफ वर्क में जाते हैं। इसका जो पहला पद है वो लिखते हैं तीन एक्स की घात दो, और भाजक का पहला पद लिखते हैं, ठीक है। तो क्या आ जाएगा हमारे पास में, एक्स एक्स कैंसिल होगा तो आ जाएगा तीन एक्स। इस तीन एक्स को हम यहाँ लिख देते हैं, ठीक है भाई, हमने लिख दिया। फिर हमने ये भी सीखा था कि ये जो तीन एक्स आता है इसको हम भाजक से गुणा भी करते हैं, एक्स प्लस एक से गुणा करो तो देखो क्या आएगा, तीन एक्स को एक्स से गुणा करेंगे तो तीन एक्स और एक्स, एक्स की घात दो, ये तीन एक्स को प्लस एक से गुणा करेंगे तो आ जाएगा हमारे पास में क्या, प्लस का तीन एक्स, यही आएगा। तो चलो वो जो आया उसको हम यहाँ पे लिख देते हैं प्लस तीन एक्स की घात दो, फिर आगे हमारे पास में क्या लिखा है, प्लस का तीन एक्स, ये हमने लिख लिया। अब हम क्या करते हैं, साइन चेंज करते हैं। तो चलो साइन चेंज कर लेते हैं अपने पास में, जो प्लस का है वो माइनस, जो प्लस का है वो माइनस। तो देखो तीन एक्स की घात दो माइनस तीन एक्स की घात दो, तो ये तो क्या हो जाएगा, कैंसिल। यहाँ पे क्या लिखा है, प्लस एक्स और माइनस थ्री एक्स, देखो प्लस का एक्स और माइनस थ्री एक्स, तो ओवरऑल हमारे पास में क्या आ जाएगा, एक एक्स में से तीन एक्स गए तो बचेगा माइनस का दो एक्स, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस का दो एक्स। अब आप बोलोगे कि सर ये जो माइनस एक बच रहा है इसका क्या, ये तो रह गया ना। तो जो चीज़ रह जाती है उसको हम क्या करते हैं, नीचे ले आते हैं। अपन जब नॉर्मल अपने भाग करके देखते थे संख्याओं का, तो भी तो हम ऐसे कुछ अगर बच जाता था तो उसको हम नीचे लिख के लिया आया करते थे ना, तो वही चीज़ हम यहाँ पे करने वाले हैं, ठीक है। तो ये आ जाएगा क्या, माइनस का एक, ऐसे कैसे लिया, ये काम हो गया। अब आप क्या करिए, फिर से इसको हमें डिवाइड करना है इससे, तो इसका जो पहला पद है वो हमने लिखा माइनस का दो एक्स, इसका जो पहला पद है वो मैंने लिखा यहाँ पे एक्स, इससे कैंसिल हो गया तो देखो क्या बचेगा, माइनस का दो। इस माइनस के दो को यहाँ पर हमारे पास में लिख दो, और साथ ही साथ इस माइनस के दो से हम किसको गुणा करेंगे, भाजक से भी तो गुणा करेंगे ना, तो चलो करते हैं। माइनस के दो को x से गुणा करो तो आ जाएगा माइनस का दो एक्स, और माइनस के दो को प्लस के एक से करना है तो माइनस और प्लस कितना, माइनस, प्लस और माइनस को गुणा करते तो माइनस आ जाता है, दो को एक से गुणा करा तो आ जाएगा हमारे पास में दो। इसको इसके नीचे लिख लो माइनस दो एक्स और यहाँ पे आ जाएगा क्या, माइनस का दो। फिर हम क्या करते हैं, साइन चेंज कर लेते हैं ना, तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ साइन चेंज करके, माइनस का है तो प्लस, माइनस का है तो प्लस। ओवरऑल देखो ये माइनस का दो एक्स और ये प्लस का दो एक्स हो गए ना कैंसिल, और ये है माइनस का एक और प्लस का दो, देखो माइनस का एक और प्लस का दो, तो दो में से एक गया तो कितना बचा हमारे पास में, एक जो है ये आ जाएगा। अब एक जो है हमारे पास में ये भी एक बहुपद है, अचर बहुपद है, इसकी जो घात है वो शून्य है और इसकी जो घात है वो इस वाले से छोटी है, भाजक से छोटी है, तो ऐसे में हम डिवीजन जो है करना अब बंद कर देंगे। क्वेश्चन ने तो हमें बोला था भाग दीजिए, तो हमने भाग दे दिया है, और यहाँ पर एक जो है वो हमारे पास में क्या कहलाएगा, जो लो क्या क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा हमारे पास में शेषफल, और तीन एक्स माइनस दो जो है वो हमारे पास में क्या आ जाएगा, भागफल। ये चीज हम यहाँ पे बता सकते हैं। ऑब्वियसली क्वेश्चन डिवीजन वाला आएगा तो ये पूछेगा ना भागफल और शेषफल क्या है, वो हमने यहाँ पे आपको सिखा दिया। आयो आपको ये समझ में आ रहा है। और बेटर क्लैरिटी के लिए आगे एग्जाम्पल्स और रखे मैंने, तो चलिए उनको करते हैं। करना क्या रहता है, मोटा मोटा सबसे पहले नामकरण करते हैं, नाम दिया हुआ हो तो ठीक है, सबसे बढ़िया वही लिख दो। फिर हम क्या करते हैं, मानक रूप में लिखते हैं, वो हो जाता है। फिर तीसरे में हम डिवीजन करते हैं, और डिवीजन के लिए हम रफ वर्क का भी इस्तेमाल करते जाते हैं। डिवीजन वहां पे रुक जाता है जहां पर भाजक से छोटी अगर घात आ जाती है बहुपद की, तब हम डिवीजन बंद कर देते हैं। यहाँ पे देखो ये माइनस दो एक्स माइनस एक जो था, यहाँ पे जो हमारे पास में इसकी घात थी वो एक थी और इसकी भी घात एक है, तब तक हम डिवीजन कर सकते हैं। लेकिन जैसे ही भाजक की घात से छोटी घात आ जाती है तो हम डिवीजन को रोक देते हैं। आई होप आपको ये बात समझ में आई होगी। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। ये उदाहरण छह हो गया हमारी एनसीईआरटी का। अब उदाहरण सात को हम थोड़ा बाद में करेंगे, पहले आएंगे उदाहरण आठ पे। ठीक है, उदाहरण आठ क्या लिखा है, पी एक्स, देखो पी बहुपद का नाम है, एक्स चर में है, जो कि क्या है एक्स क्यूब प्लस एक। पी एक्स हमारे पास में क्या हो जाता है, एक्स की घात तीन प्लस एक को एक्स प्लस एक से भाग देने पर प्राप्त शेषफल ज्ञात कीजिए। इससे भाग देना है एक्स प्लस एक से, ठीक है, चलो दे देंगे, इतनी बड़ी बात नहीं है, अभी तक करते ही आ रहे हैं। सबसे पहले मैंने क्या बोला, नामकरण करो, इसका तो नाम दिया हुआ है, इसका नहीं दिया हुआ, तो आप अपनी इच्छा से क्यों ले लीजिए। ये एक्स चर में है तो ब्रैकेट में वो लिख दिया, और यहाँ पे आ जाएगा मेरे पास में क्या, एक्स प्लस एक, ये हो गया। अब इसको हम क्या करेंगे, मानक रूप में है या नहीं ये चेक करेंगे। भाई सबसे बड़ी घात जो है वो पहले है पद में और फिर बाद में वो छोटी घात है, और यहाँ पर भी सबसे बड़ी घात वाले जो है पहले हैं, तो बिल्कुल मानक रूप में ही, कोई ज़्यादा टेंशन नहीं लेना। तो चलो फिर इसका डिवीजन करते हैं। हम यहाँ पे लिखेंगे x की घात तीन प्लस एक, उसको डिवाइड करना है किससे, इससे x प्लस एक से करते हैं। मैंने आपको बताया था सबसे पहले क्या करो, रफ वर्क में जाओ, इसका जो पहला पद होता है x की घात तीन, उसमें इसके पहले पद लिख दीजिए, भाग लगाइए, तो यहाँ पे आ जाएगा क्या x, x से x कैंसिल होगा तो यहाँ आ जाएगा क्या x की घात दो। वैसे अगर आप समझना चाहो तो x की घात तीन है और x की घात यहाँ पे एक है, तीन में से एक घटा तो कितना बचा दो, वो आ जाएगा। इस x की घात दो को आप यहाँ पे लिख दीजिए। फिर इस x की घात दो को हम भाजक से भी तो गुणा करेंगे x प्लस एक से, तो चलो करते हैं। x की घात दो को x से गुणा करेंगे तो यहाँ पे आप क्या करिए, दोनों को गुणा करिए, तो ऐसे में इनके जो घात है वो जुड़ जाएंगे, दो प्लस एक हमारे पास में आ जाएगा क्या तीन। x की घात दो को एक से गुणा करेंगे तो x की घात दो ही आ जाना है। अब इसको आप क्या करिए, इसके नीचे लिख दीजिए तो x की घात तीन प्लस x की घात दो, ये हमने लिखा। अब ये मैंने लिख तो दिया, पर एक चीज यहाँ पे आप ऑब्जर्व करिए कि भाई x की घात तीन है, उसके नीचे मैंने x की घात तीन लिखा है, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे मैंने समान पद जो है वो एक साथ लिखे, यहाँ पे लिखा है प्लस एक और एक की जो घात होती है वो जीरो होती है, उसके नीचे मैंने लिख दिया प्लस एक्स की घात दो। समान पद है या असमान पद है? तो ये हमारे पास में असमान पद हो गए ना, इनको हम सॉल्व नहीं कर सकते। तो ऐसे में इस कंफ्यूजन को थोड़ी सी हटाने के लिए हम क्या करते हैं, ये जो प्लस एक्स की घात दो है ना, इसको हम थोड़ा सा आगे करके लिख देते हैं। बस इतना सा करिए और कोई ज़्यादा टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, साइन चेंज करेंगे। तो चलो साइन चेंज करते हैं। तो साइन चेंज करेंगे तो प्लस का है तो माइनस हो जाएगा और ये भी प्लस का है तो माइनस हो जाएगा। एक्स की घात तीन में से एक्स की घात तीन गया तो क्या हो जाएगा, कैंसिल। यहाँ पर देखिए ये क्या है हमारे पास में, माइनस की एक्स की घात दो और ऊपर का प्लस एक बचा हुआ था तो वो क्या आ जाएगा, नीचे। ये मैंने अपने पास में लिख लिया। अब इसको डिवाइड करना है इससे, तो चलो करते हैं। इसका क्या करो, सबसे पहला पद लिखो माइनस एक्स की घात दो। पहला पद लिखा है तो उसमें देखो साइन भी ध्यान रखना पड़ेगा, तो माइनस एक्स की घात दो और इसका भी पहला पद लिखिए इसके नीचे जो कि एक्स है, तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास में, कैंसिल हो जाएगा, तो फाइनल क्या बचेगा, माइनस एक्स। माइनस एक्स को आप क्या करिए, यहाँ पर लिख दीजिए। इस माइनस एक्स को भा, भाजक से भी तो गुणा करना है, तो ये हो जाएगा क्या, एक्स प्लस एक। चलो करके देखते हैं, माइनस और माइनस और प्लस, तो क्या हो जाएगा, माइनस एक्स को एक्स से गुणा करा तो एक्स की घात दो, और माइनस और प्लस तो आ जाएगा माइनस एक्स को एक्स से गुणा करा तो आ जाएगा माइनस का एक्स। उसको मैं इसके नीचे लिखने वाला हूं, तो यहाँ पे देखना मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, माइनस एक्स की घात दो। अब उसके आगे क्या लिखा हुआ है, माइनस का एक्स। अब मैं जैसे इसके आगे माइनस एक्स लिखूंगा, आप बोलोगे सर ये हमारे पास में असमान पद हो जाएंगे फिर से, तो माइनस का एक्स में थोड़ा सा आगे करके लिख देता हूँ, और क्या, बस इतना ही तो करना है। अब हम क्या करेंगे, साइन चेंज करने वाले हैं, तो चलो करते हैं। ये माइनस का है तो प्लस और ये भी माइनस का है तो प्लस, साइन चेंज में यही तो होता है। माइनस एक्स की घात दो प्लस एक्स की घात दो, तो ये क्या हो जाएंगे, कैंसिल। ये हमारे पास में क्या है, प्लस का एक्स, और ये प्लस वन ऊपर रह गया था तो इसको क्या करेंगे हम, नीचे ले आएंगे, तो ये क्या हो जाएगा, एक्स प्लस एक। अब यहां पर देखिए एक्स प्लस एक जो है हमारे पास में, इस बहुपद की जो अधिकतम घात है वो एक है, और यहाँ पर भी इसकी घात एक है, तो अभी भी हम डिवीजन कर सकते हैं। डिवीजन हम तब रोकते हैं जब यहाँ पर जो हमारे पास में बहुपद आ रहा है उसकी घात इससे छोटी हो जाए। तो अभी तो नहीं हुई है, अभी तो बराबर ही है। चलिए फिर करते हैं। हम क्या करेंगे, इसको लिखेंगे, इसका पहला वाला पद और उसका पहला वाला पद लिखेंगे, तो देखो हमारे पास में क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा प्लस का एक। फिर आपको क्या करना रहेगा, ये जो हमारे पास में एक आया है, इसको हम किससे गुणा करते हैं? भाजक से गुणा करते हैं। तो x प्लस एक से गुणा करो तो वन को x से गुणा करा तो आ जाएगा x और वन को वन से करा तो आ जाएगा वन। इसको इसके नीचे लिख लो x प्लस वन। फिर हम क्या करते हैं, साइन चेंज कर लेते हैं, तो यहाँ आ जाएगा माइनस माइनस, x में से x गया तो बचा ज़ीरो, एक में से एक गया, ये भी कैंसिल। तो फाइनल आंसर जो है हमारे पास में क्या आ जाता है, ज़ीरो आ जाता है। तो यहाँ से मैं देख रहा हूँ कि ज़ीरो जो है हमारे पास में वो क्या है, शेषफल आ जाता है, और साथ ही साथ x square minus x plus एक जो है ये हमारे पास में ओवरऑल ये पूरा जो है वो क्या कहलाएगा, ये भागफल कहलाएगा। आयो आपको ये बात समझ में आई होगी। तो इस तरह जो है हम बहुपदों को डिवीजन करते हैं, ठीक है। अब इससे पहले वाला जो उदाहरण था, उदाहरण सात, जरा उस पर आ जाते हैं। उदाहरण सात है तीन एक्स की घात चार माइनस चार एक्स की घात तीन माइनस तीन एक्स माइनस एक को एक्स माइनस एक से भाग दीजिए। तो चलो करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, नामकरण करेंगे। तो मैं यहाँ पे क्या लिख लूंगा, पी एक्स, ठीक है। इस बहुपद का नाम मैं पी रख लेता हूँ और एक्स चर में तो वो लिखा, तो ये हो जाएगा तीन एक्स की घात चार माइनस चार एक्स की घात तीन माइनस तीन एक्स माइनस एक, ये मैंने लिख लिया। और इस वाले बहुपद का जो नाम है वो मैं रख लेता हूँ क्यू, और ये एक्स चर में है तो वो लिख लिया, और आगे आ जाएगा एक्स माइनस एक। हमें ये चेक करना है कि ये मानक रूप में है क्या, बिल्कुल सबसे बड़ी घात पहले है, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, और यहाँ पे भी सबसे बड़ी घात पहले और फिर उससे छोटी, ये भी ठीक है। अब हम आते हैं इसके डिवीजन पे। यहाँ पर आप देखिए, मैं लिखूंगा तीन एक्स की घात चार माइनस चार एक्स की घात तीन माइनस तीन एक्स माइनस एक, ये मैंने लिख लिया। और डिवाइड किससे करना है, इससे करना रहेगा एक्स माइनस एक से, ये करेंगे। अब जरा आ जाओ, हम क्या करते हैं डिवीजन के लिए, इसका जो पहला पद है वो लिखते हैं और भाजक का जो पहला पद है वो लिखते हैं और फिर कैंसिल करते हैं। तो यहाँ पे मैं देखूंगा तीन एक्स की घात, ये देखो एक्स की घात यहाँ पे चार है और नीचे एक है तो माइनस हो जाएगा, ठीक है। डिवीजन में होता है तो पावर्स जो है घट जाती हैं, घात जो है वो कम हो जाती है, तो तीन एक्स की घात चार में से एक गया तो तीन बचेगा। अब आप यहाँ पे देखिए, हम क्या करेंगे, इस तीन एक्स की घात तीन को भाजक से गुणा करेंगे तो आ जाएगा एक्स माइनस एक, इसको इससे गुणा करेंगे तो आ जाएगा तीन एक्स की घात चार, घात जुड़ जाएगी ना, तीन और एक चार हो जाएगी। अब तीन एक्स की घात तीन को माइनस एक से गुणा करो तो माइनस तीन एक्स की घात तीन, उसको ऐसे कैसे इसके नीचे लिख लेंगे, तीन एक्स की घात चार माइनस तीन एक्स की घात तीन। मैंने देखो समान पदों को नीचे लिखा है, अलग अलग नहीं लिखा, ये चीज है। अब हम क्या करते हैं, साइन चेंज कर देते हैं, तो चलो साइन चेंज कर देते हैं। तो यहाँ पे ये प्लस का है तो माइनस हो जाएगा और ये माइनस का है तो प्लस का हो जाएगा। तीन एक्स की घात चार और माइनस तीन एक्स की घात चार दोनों हो गए कैंसिल।
माइनस चार एक्स की घात तीन प्लस तीन एक्स की घात तीन। देखो माइनस चार एक्स की घात तीन प्लस तीन एक्स की घात तीन, तो माइनस चार और प्लस तीन माइनस एक बचा, तो माइनस एक्स की घात तीन आ जाना है, और ये माइनस तीन एक्स और माइनस एक बचा, तो इसको हम क्या करेंगे, नीचे ले आएंगे, तो ये हो जाएगा माइनस तीन एक्स माइनस एक। यहाँ तक की बात हुई। अब इसको फिर से डिवीजन करते हैं इससे, तो कैसे करेंगे, इसका जो पहला पद है वो लिखोगे साइन के साथ में माइनस एक्स की घात तीन, और इसका जो पहला पद है वो मैंने यहाँ पे लिखा। अब इसको डिवाइड करिए तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारे पास में माइनस एक्स की घात तीन में से एक गया तो कितना हो जाएगा माइनस एक्स की घात दो, तो माइनस एक्स की घात दो आप यहाँ पे लिख लीजिए। अब माइनस एक्स की घात दो को भाजक से गुणा करिए तो वो क्या है एक्स माइनस एक, माइनस एक्स की घात दो को एक्स से गुणा करोगे तो जो घात है वो जुड़ जाएंगी, दो और एक कितना हो जाएगा तीन, माइनस वाले को माइनस से गुणा करोगे तो आ जाएगा प्लस, एक्स की घात दो को एक से करा तो आ जाएगा एक्स की घात दो। ये आया है हमारे पास में। इसको आप क्या करिए, इसके नीचे लिख लीजिए, तो माइनस एक्स की घात तीन, अब जरा गौर करना वो क्या लिखा है प्लस एक्स की घात दो, इसके नीचे लिखूंगा क्या, क्योंकि ये तो एक्स की घात एक है तो असमान पद हो जाएंगे ना, और ये तो सिंपल माइनस एक है तो इसका जैसा कोई पद ही नहीं है, तो इसको मैं यहाँ पे और साइड में जाके लिख दूंगा प्लस एक्स की घात दो, ठीक है। अब क्या करेंगे, साइन चेंज, माइनस का है तो प्लस और प्लस का है तो माइनस, ये हो गया माइनस एक्स की घात तीन और प्लस एक्स की घात तीन कैंसिल हो गए क्या, बिल्कुल, और इनको क्या करेंगे हम नीचे ले आएंगे। अब चूंकि हमें पता है कि हमेशा मानक रूप में लिखना होता है तो मैं इसको भी नीचे ही लाना है, तो सबसे पहले इसको लिख लेता हूँ माइनस एक्स की घात दो, फिर बाकियों को लिख लेता हूँ। नहीं तो क्या होता, मैं पहले ये लिखता, फिर उसके आगे माइनस एक्स की घात दो लिखता, फिर से उसको उनको रीअरेंज करना पड़ता, तो इसलिए मैंने ऐसे ही कर लिया। अब आप यहाँ पे क्या करिए, इसका जो पहला वाला पद है उसको लिखिए यहाँ पे, उसमें भाग दीजिए इसके पहले वाले पद का, तो देखो क्या हो जाएगा माइनस एक्स की घात एक आ जाएगा, दो में से एक गया तो एक ही बचा, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा माइनस एक्स। इस माइनस एक्स को किससे गुणा करोगे, भाजक से गुणा करोगे एक्स माइनस एक्स से, तो वो मेरे पास में देखो क्या आ जाएगा, माइनस और प्लस वाले को गुणा करेंगे तो माइनस एक्स को एक्स से करा तो एक्स की घात दो, माइनस माइनस प्लस और एक्स को एक्स से गुणा करा तो आ जाएगा एक्स। उसको इसके नीचे लिख देना है हमें, तो चलो लिख देता हूं मैं आपके सामने, वो हो जाएगा माइनस एक्स की घात दो और प्लस का एक्स। देखो समान पदों को मैंने एक साथ लिखा है, साइन चेंज करो, माइनस का है तो प्लस में और प्लस का है तो माइनस में, माइनस एक्स की घात दो प्लस एक्स की घात दो कैंसिल, माइनस तीन एक्स और माइनस एक्स कितना हो जाएगा माइनस का चार एक्स, और ऊपर माइनस एक बच रहा है उसको नीचे ले आओ, तो ये मैंने यहाँ पे लिख देना है। अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि अभी भी हमारे पास में इस बहुपद का जो चर है वो एक है, इसका भी चर एक है, तो अभी भी डिवीजन पॉसिबल है, तो चलो करते हैं फिर। तो चलिए डिवाइड करते हैं। सबसे पहले इसका जो पद है वो लिखेंगे, क्या है हमारे पास में माइनस का चार एक्स, और इसका पहला पद क्या है एक्स। हर बार यही करना रहता है, यहाँ जो होता है उसका पहला पद और यहाँ जो होता है उसका पहला पद लो और डिवाइड करो, एक्स एक्स कैंसिल, तो क्या बचेगा माइनस का चार, माइनस का चार आप यहाँ पे लिख दीजिए।
अब इस माइनस के चार को भाजक से गुणा करो, जो कि क्या है x माइनस एक, तो देखो क्या आएगा, माइनस चार एक्स आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस आ जाएगा, चार को एक से गुणा करेंगे चार आ जाएगा, वो आ जाएगा। उसको मैं इसके नीचे लिखूंगा माइनस चार एक्स प्लस का चार। यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, साइन चेंज कर लेंगे, तो माइनस का है तो प्लस और प्लस का है तो माइनस, माइनस चार एक्स प्लस चार एक्स कैंसिल, माइनस एक और एक माइनस चार हो जाएगा ओवरऑल माइनस का पाँच। अब इसका जो हमारे पास में घात है वो कितनी है, जीरो हो जाती है, और इसकी जो घात है वो एक है, तो यहाँ पे घात छोटी हो चुकी है ना, तो ऐसे में हम डिवीजन यहाँ पे अब बंद कर देंगे। तो फाइनल हमारे पास में जो शेषफल आया है वो कितना है, माइनस का पांच, और ये हमारे पास में क्या है, भागफल हो जाता है। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है यहां तक कि हमने जितने भी क्वेश्चन करे हैं वो सारे आपको अच्छे से समझ में आए होंगे, और कैसे बहुपदों का डिवीजन करते हैं और कैसे भागफल और शेषफल हम प्राप्त करते हैं, यहाँ तक की सारी बात रहती है। मुझे उम्मीद है आपको यहाँ तक का समझ में आएगा। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। अब हम आते हैं उदाहरण नंबर नौ पे, प्रश्नावली 2.3 के। क्या लिखा है, लिखा है x की घात चार प्लस x की घात तीन माइनस दो एक्स की घात दो प्लस एक्स प्लस एक को x माइनस एक से भाग देने पर प्राप्त शेषफल ज्ञात कीजिए। ठीक है, इसको कैसे करेंगे, तो यहाँ पर बेसिकली मैं आपको जो है ये जो लॉन्ग डिवीजन मेथड है कि बहुपदों को कैसे भाग करके करते हैं लंबे मेथड से, वो मैं आपको सिखा रहा हूँ अच्छे से इस क्लास के अंदर, वो हम सीखेंगे। और अगली क्लास में हम कुछ एक शॉर्टकट सीखने वाले हैं, उसके लिए तैयार रहिएगा। सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो हमारे पास में बहुपद होता है उसका नामकरण कर देते हैं। तो मैं इसका कर लेता हूँ पी एक्स, तो ये हो जाएगा x की घात चार प्लस एक्स की घात तीन माइनस दो एक्स की घात दो प्लस एक्स प्लस एक। मानक रूप में है क्या? बिल्कुल मानक रूप में है। और किससे भाग देना है, क्यू एक्स रख लेता हूं मैं, इसका नाम एक्स माइनस एक। तो चलिए फिर डिवीजन हम शुरू करते हैं। तो ये हो जाएगा हमारे पास में x की घात चार प्लस x की घात तीन माइनस दो एक्स की घात दो प्लस एक्स प्लस एक, किससे डिवाइड करना है, एक्स माइनस एक से। कैसे करेंगे, सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसका जो पहला वाला पद है उसको लिखते हैं और उसमें इसका वाला जो पहला वाला पद होता है वो लिखते हैं। तो चार में से एक गया तो कितना बचेगा, x की घात तीन। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले x की घात तीन लिख दूंगा। अब आप यहाँ पे क्या करिए, x की घात तीन को गुणा करिए किससे, भाजक जो होता है उससे करिए, हर बार यही तो कर रहे हैं। तो तीन और एक घात जुड़ेगी तो x की घात चार आ जाएगा, और x की घात तीन को माइनस एक से करा तो माइनस एक्स की घात तीन। तो यहाँ पे अब हम लिख देंगे x की घात चार और माइनस एक्स की घात तीन। साइन चेंज करो, ये प्लस का है तो माइनस, ये माइनस का है तो प्लस, ये हो जाएगा कैंसिल। एक्स की घात तीन प्लस एक्स की घात तीन, दो एक्स की घात तीन, बाकी सब कुछ ऐसा कैसा नीचे लिख लो।
प्लस एक्स प्लस एक, ये मैंने लिख लिया। अब आगे फर्दर अगर हम करें सॉल्व इसको, तो इसका जो पहला वाला पद है वो हम लिखेंगे, जो कि क्या हो जाता है मेरे पास में दो एक्स की घात तीन, और उसमें इसके पहले वाले पद से भाग देंगे तो देखो क्या आ जाएगा दो एक्स की घात दो, तीन में से एक गई घात तो कितना बचेगा दो, यही तो करना है। तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा क्या, प्लस दो एक्स की घात दो। अब दो एक्स की घात दो को इसके भाजक से गुणा करो, जो कि कितना है एक्स माइनस एक, तो देखो क्या आएगा, दो को इससे गुणा करोगे तो दो को दो, एक्स की घात दो और एक्स की घात एक जुड़ेगा तो एक्स की घात तीन आ जाएगा, इसको माइनस एक से गुणा करो तो माइनस का दो एक्स की घात दो आ जाएगा। इसको ऐसे कैसे इसके नीचे लिख दो, तो दो एक्स की घात दो, आगे लिखा है माइनस दो एक्स की घात दो, फिर क्या करेंगे साइन चेंज करेंगे, ये प्लस का है तो माइनस और ये माइनस का है तो प्लस, ये ओवरऑल जो है हमारे पास में क्या हो जाएगा कैंसिल। यहाँ पे एक चीज और देखने को मिल रही है कि माइनस दो एक्स की घात दो और प्लस दो एक्स की घात दो, ये भी जो है हमारे पास में क्या हो रहा है कैंसिल हो रहा है, ठीक है। और ये सब तो कैंसिल हो गया, जो ये बच रहा है उसको नीचे ले आओ, तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास में x प्लस एक। इसका अब हम क्या करेंगे, पहला वाला पद लेंगे और उसका भी पहला वाला पद लेंगे तो आ जाएगा हमारे पास में क्या एक, इसको हम लिखेंगे यहाँ पर। अब आप क्या करिए, इस एक को किससे गुणा करेंगे, भाजक से, तो हमारे पास में ये आ जाएगा वन को एक्स से गुणा करा तो एक्स और ये माइनस एक आ जाना है, वही आ जाएगा। यहाँ लिखूंगा एक्स माइनस एक, साइन चेंज करोगे तो इसका प्लस का है तो माइनस, इसका माइनस का है तो प्लस, ओवरऑल कैंसिल, एक और एक हमारे पास में क्या हो जाएगा दो। यहाँ पर जो हमारे पास में ये क्या है, ये शेषफल हो जाता है, और ये हमारे पास में जो प्राप्त हुआ है ये क्या है हमारे पास में भागफल हो जाता है। तो इस तरह से हम यहाँ पे जो है सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको यहाँ तक की सारी बातें जो है अच्छे से समझ में आई होगी। माना ये टॉपिक थोड़ा सा हैवी पड़ता है, थोड़ा सा कुछ कैलकुलेशन करनी पड़ती है, लेकिन आप भी इत्मीनान से बैठ के करिएगा और आपसे हो जाएगा। आपके किसी भी तरह के डाउट्स रहते हैं, फीडबैक और सजेशंस होते हैं, कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा। Thank you very much.